सो फ्रेंड्स यहाँ पर ये बोल रही है कि क्या बात है, तुम इतने तनाव में क्यों हो? सो फ्रेंड्स इस सेंटेंस को हम Phrasal verb का यूज़ करके बना सकते हैं और बिना Phrasal verb के बना सकते हैं। तो हम इसके दोनों ही तरीके देखेंगे। सबसे पहले हम इसे बिना Phrasal verb के बनाते हैं। तो यहाँ पर ये कह रही है कि what's the matter with you, यानी क्या बात है, क्या हुआ तुम्हें। What's the matter with you, why are you so stressed, तुम इतने स्ट्रेस्ड क्यों हो, इतने तनाव में क्यों हो। कह रही है कि what's the matter with you, why are you so stressed, यानी क्या बात है, तुम इतने तनाव में क्यों हो। ये था सिंपल तरीका। अब हम इसको एक Phrasal verb का यूज़ करके बनाएंगे। What's the matter with you, क्या बात है। Why are you so wound up, तो यहाँ पर हमने एक Phrasal verb का यूज़ किया है वुंड अप, जिसका मतलब होता है कि कोई तनाव में है, परेशान है, यानी बहुत ज़्यादा वरीड है। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं वुंड अप का। तो यहाँ पर ये कह रही है कि what's the matter with you, क्या हुआ तुम्हें, क्या बात है। Why are you so wound up, तुम इतने तनाव में क्यों हो। तो ये वजह बता रहा है, कह रहा है कि मैं थका हुआ हूँ, मैं कल रात सोया नहीं था। इस सेंटेंस को भी हम दो तरीके से बोल सकते हैं। सबसे पहले मैं क्या हम कहेंगे I am tired, यानी मैं टायर्ड हूँ, थका हुआ हूँ। I didn't go to bed last night, didn't go to bed last night का मतलब है कि मैं कल मैं सोने ही नहीं गया, यानी कल मैं सोया ही नहीं। I am tired, I didn't go to bed last night, मैं थका हुआ हूँ, मैं कल सोने नहीं गया, यानी मैं कल सोया नहीं। या फिर हम इसे सिंपल इस तरीके से बोलेंगे, मैं थका हुआ हूँ, मैं कल रात जागता रहा। I am tired, I stayed up last night. I am tired, I stayed up last night, यानी मैं थका हुआ हूँ, मैं कल रात जागता रहा। इन दिनों यदि एक रात तक जाग लेता हूँ तो अगली सुबह थक जाता हूँ। तो बता रहा है कि ये दिन ऐसे चल रहे हैं कि इन दिन अगर मैं एक रात जाग लूँ तो अगले दिन बहुत थका हुआ महसूस करता हूँ। तो इस इंग्लिश में बोलेंगे these days if I stay up late one night, these days if I stay up late one night I am exhausted the next morning, यानी अगली सुबह मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस करता हूँ। These days इन दिनों, if I stay up late one night, अगर एक रात ज़्यादा देर तक जाग लेता हूँ। मुझे अपना अधूरा काम पूरा करना था। तो सामने वाला बंदा इससे पूछ रहा है कि तुम जागे क्यों थे, क्या वजह थी। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि I had to do my unfinished work. तो अब इसको भी हम दो तरीके से बोल सकते हैं। तो सिंपली जैसे कि आप देख रहे हो ऐसे बोलेंगे I had to do my unfinished work, यानी मुझे अपना अधूरा काम करना था। I had to do my unfinished work. या फिर हम एक Phrasal verb का यूज़ करेंगे, इस तरीके से बोलेंगे I had to catch up on my work. I had to catch up on my work. तो यहाँ हमने यूज़ किया है कैच अप का। जब भी हम catch up on my work का नाम लेते हैं ना, जब भी हम इस तरीके से कहते हैं तो हमारा मतलब होता है कि जो मेरा काम रह गया था, जो अधूरा था, जो मैंने नहीं किया, नाउ अब मैं उसे कैच अप कर रहा हूँ, यानी कि उसे पूरा कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये बता रहा है, दो तरीके से बोल रहा है। तो कह रहा है कि I had to do my unfinished work, यानी मुझे अपना अधूरा काम पूरा करना था इसलिए जागा मैं। या हम कहेंगे I had to catch up on my work, या मुझे अपना अधूरा काम पूरा करना था, यानी जो काम रह गया था उसे कैच अप करना था, उसे पूरा करना था।
मुझे तो लगा था तुमने अपनी नौकरी छोड़ दी थी। इसे भी हम दो तरीके से बोलेंगे। सबसे पहले हम कहेंगे I thought you had quit your job. ये सिंपल तरीका है, इसे आप सिंपल वे में बोलोगे। I thought, मैंने सोचा था, you had quit your job, कि तुमने अपनी नौकरी छोड़ दी। या फिर हम बोलेंगे I thought you had given up your job. तो जॉब के लिए हम, जॉब छोड़ने के लिए हम गिव अप का भी यूज़ करते हैं। तो कह रही है कि I thought you had given up your job, मैंने सोचा था तुमने अपनी नौकरी छोड़ दी। तो आगे कह रहा है कि यस I had, हाँ मैंने छोड़ दी थी। बता रहा है कि यस I had, हाँ मैंने छोड़ दी थी। This is a temporary job I have taken up. तो जब भी हम जॉब को टेकअप करते हैं मतलब कि हम उस काम, उस जॉब को करना शुरू कर देते हैं, हमने उस जॉब की जिम्मेदारी ले ली। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि यस I had, हाँ मैंने छोड़ दी थी। This is a temporary job I have taken up, ये तो एक टेम्परेरी जॉब है जो मैंने ली है, यानी जो मैं कर रहा हूँ। हम तुम्हारे तनाव को कम करने के लिए क्या कर सकते हैं। यहाँ पर ये कह रही है कि तुम बहुत ज़्यादा तनाव में हो, तो तुम्हारे तनाव को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम बोलेंगे सिंपल वे में, what can we do to reduce your stress. What can we do to reduce your stress, यानी तुम्हारा जो स्ट्रेस है इसे हम कम करने के लिए क्या कर सकते हैं। What can we do to reduce your stress. या फिर हम बोलेंगे what can we do to calm you down. Calm you down. तो जब कोई ज़्यादा गुस्से में होता है, ज़्यादा परेशान होता है, ज़्यादा टेंशन में होता है, तो उसे काम डाउन करना मतलब उसे कम करना। तो यहाँ पर ये इससे कह रही है, दो तरीके से बोल रही है। एक तो कह रही है कि what can we do to reduce your stress, यानी तुम्हारे स्ट्रेस को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। या हम बोलेंगे what can we do to calm you down, हम तुम्हें शांत करने के लिए क्या कर सकते हैं, यानी तुम्हारा स्ट्रेस इसे कम करने के लिए क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि चलो पार्क में थोड़ा टहल लेते हैं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे let's go for a little stroll in the park. Let's go for a little stroll in the park. Stroll मतलब टहलना। तो कह रहे हैं कि let's go for a little stroll in the park, चलो पार्क में थोड़ा टहल लेते हैं और हम वापस आते समय डिनर के लिए कुछ खरीद भी सकते हैं। अब इसे भी मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा, एक तो बिना phrasal verb के, एक phrasal verb के। तो सबसे पहले कह रही है कि और हम वापस आते समय डिनर के लिए कुछ खरीद भी सकते हैं। तो इस इंग्लिश में बोलेंगे and we can also buy something for dinner on the way back. On the way back का मतलब है कि वापस आते हुए, ऑन the way back. बता रही है कि and we can also buy something for dinner on the way back, और हम वापस आते समय डिनर के लिए कुछ खरीद भी सकते हैं। अब खरीदने के लिए या तो आप बाय का यूज़ कर लो, या आप इस तरीके से कह सकते हो कि and we can also pick up something for dinner on the way back. तो यहाँ हमने बाय की जगह पिकअप का यूज़ किया है। तो जब भी आप कहीं आते जाते कोई सामान खरीदते हो या लाते हो, उसके लिए आप पिकअप का यूज़ कर सकते हो, यानी इसे कलेक्ट करके लाना। तो यहाँ पर ये कह रही है कि and we can also pick up something for dinner on the way back, और हम वापस आते समय डिनर के लिए कुछ खरीद भी सकते हैं, ला भी सकते हैं। घर आते समय दूध ले आना।
तो कोई जा रहा है उससे कह रही है दूध ख़त्म हो गया इसके पास, तो बता रही है कि pick up some milk on your way home. On your way home, इसे समझो, इसका मतलब है कि जब तुम घर के रास्ते पर हो, यानी जब तुम घर आओ, पिक अप सम मिल्क, तो थोड़ा दूध ले आना, है ना। तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो पिक अप का, pick up some milk on your way home, घर आते समय दूध ले आना। हमारे पास दूध ख़त्म हो गया है, तो ख़त्म होने के लिए हम कौन सी Phrasal verb का यूज़ करेंगे, रन आउट का। तो इसकी इंग्लिश होगी we have run out of milk, we have run out of milk, यानी हमारे पास दूध ख़त्म हो गया है। मैं घर आते समय दूध ले आऊँगा, ये कह रहा है कि I will pick up milk on the way home, I I will pick up milk on the way home, यानी मैं घर आते समय दूध ले आऊँगा। मेरा तुम पर चिल्लाने का कोई इरादा नहीं था, इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे I had no intention of shouting at you, I had no intention of shouting at you, यानी मेरा कोई इरादा नहीं था तुम पर चिल्लाने का। मुझे ऐसा लगता है कि उसको बढ़ा चढ़ा के बताने की आदत है, इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे इट सीम्स टू मी, यानी ऐसा मुझे लगता है, ये मेरा मानना है। It seems to me that she has a tendency to exaggerate. तो यहाँ पर टेंडेंसी का मतलब है झुकाव से, ये किसी का झूठ बोलने की तरफ को झुकाव है, यानी उसकी आदत है, है ना। और एग्जैजरेट है, एग्जैजरेट किसी बात को बड़ा चढ़ा के बताना। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि it seems to me that she has a tendency to exaggerate, मुझे ऐसा लगता है कि उसको बढ़ा चढ़ा के बताने की आदत है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही, और इस वीडियो में हमने आपको कोशिश की है हर सेंटेंस के दो से तीन तरीके बताने की कि आप ऐसे बोल लो या ऐसे। इससे क्या होता है कि हमें आइडियाज़ मिल जाता है कि हाँ, हम पे बोलने के कई तरीके हैं, और इस तरीके से हम अच्छे से इंग्लिश में बातचीत भी कर पाते हैं। अगर आपको सिंपल तरीके से बोलना हो तो आप सिंपल सेंटेंस का यूज़ करना, और थोड़ा एडवांस वे में बोलना हो तो आप Phrasal verb का यूज़ करके बोल सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको और भी इस तरह की वीडियोस देखनी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.